नमस्कार, the Ground Network में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विक्रम इंदौरा। आज मैं हिसार जिले के गांव खारिया डोभी में मौजूद हूं और आप देख सकते हो ये 2008 में जो 100-100 गज के प्लाट आवंटित किए गए थे और उस समय कांग्रेस की सरकार थी। यहाँ पर पानी की सुविधा नहीं है, बिजली की सुविधा नहीं है। यहाँ पर रहने वाले लोगों ने बताया कि इसके लिए उन्हें जो टैंकर होता है वो डलवाना पड़ता है और उस टैंकर को एक महीने में तीन बार डलवाते हैं और पाँच सौ रुपये के हिसाब से वो टैंकर डलता है। कुल मिला के ये कह सकते हैं कि एक परिवार को जिसके घर में पांच सदस्य हो उनको पंद्रह सौ रुपये खर्च करने पड़ रहे हैं। यहाँ पर आपको किस प्रकार की क्या क्या परेशानियां आ रही है?
पानी को नहीं और लाइट को नहीं और खंबे खड़े करा के सूखे।
जी। जी। जी।
पाँच सौ रुपये में टंकर पड़ता है।
जी।
जिसका दो पशु हैं उसका तीन टंकर लाए दिए नहाना धोना में, पशु पानी पियाना में।
जी।
वादे कर ले पानी नहीं है।
जी।
हैं? वोटा टाइम देखो हम तारा दाने भी गिरांगे और दाने भी दाने कट गए पानी ये कौन जीते हैं?
हम्म, हम्म, आपके यहाँ पानी की सुविधा नहीं है और पानी के लिए आपको टैंकर डलवाना पड़ता है जो पाँच सौ रुपये में डालता है, तीन चार टैंकर आपको डलवाने पड़ जाते हैं महीने के।
हाँ।
कम से कम है आप पर यह कह सकते हैं अभी आर्थिक बोझ का सामना करना पड़ रहा है। इस बारे में आप किसी अधिकारी से कहीं मिले?
ना जी, मिले तो लिए कम है, हम ही अगर पानी पुगा देंगे पुगाते को नहीं।
कोई अधिकारी से मिले?
पूरे दो तीन बार से गाड़ी पर भेजा लिए।
अच्छा, क्या कर रहे हैं वो?
उनका पानी पुगा देंगे, आ पुगाते आज को नहीं।
अच्छा,
हाँ, यह बात है।
तो अब आपको और क्या क्या दिक्कतें दिक्कतें आ रही है?
हमारे पानी की और लाइट की सुविधा दिक्कत है।
अच्छा, जो वोटों के टाइम आपके पास आ रहे थे जो लोग, क्या आप उनके पास गए?
हाँ। हाँ। अब जाओ रे गाड़ी ले लेके यार है कचेड़िया में पानी पुगा देंगे और पानी आल को नहीं आ रहा।
अच्छा, क्या कहा फिर? जी।
हाँ, यह बात।
परेशानी हम तो जमा तंग हो रहे हैं, तिसाई भी मर जावा हम तो। चार चार पाँच पाँच दिन जावा कदे किसी पड़ोसी का लियाओ, दो घड़ी लियाओ, तीन घड़ी लियाओ, उसमें टाइम पास हो हमारा। जो दिहाड़ी कमावा दे दिया आप टैंकर वाला ने, फिर के करा दाने बपरावा चा चीनी बपरावा का हमें हमारा पानी बपरावा। आवा भाई कदे टूंटी आ जाएगी, लाइन बिछा देंगे, लाइटा लाइट की समस्या, बिजली की समस्या, सारे चीज़ों की समस्या हमारे तो। के करा गरीब आदमी करा के। हाँ हम तो बहुत दुखी हो रहे हैं, बहुत दुखी हो रहे हैं।
जेठ के महीने पंद्रह सौ पंद्रह सौ भी देने पड़ जाए हैं।
अच्छा
जेठ के महीने पंद्रह सौ भी देने पड़ जाए हमने।
जी।
हाँ, हजार हजार भी टंकर महीने में तीन चार टंकर पड़ जाए, जिसमें तीन तीन डांगर भी हो जाए, दो दो तीन चार चार टाबर भी हो जाए जी। हम तो डोडो का जमा थक ली।
हिसार के गांव खारिया डोभी में पहुंच करके हमने पूरी ग्राउंड पड़ताल आप तक पहुंचाई।
कुल मिलाकर के इस बस्ती में दो सौ उनसठ प्लाट आवंटित किए गए हैं। यहाँ रहने वाले हर व्यक्ति को टैंकर के द्वारा पानी लाना पड़ता है, जो कि एक बहुत बड़ी समस्या इन लोगों के लिए बनी हुई है। प्रशासन को बार-बार अवगत भी करवाया गया, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। अगर देश की आज़ादी के बाद भी इन्हें बिजली पानी जैसी मूलभूत सुविधा न मिल पा रही हो तो ये एक बहुत बड़ा विषय बन जाता है। कैमरामैन प्रहलाद के साथ मैं विक्रम इंदौरा, खारिया डोबी, हिसार।